जय सिया राम भक्तजनों। प्यारे भक्तों, कमेंट आया है कि ध्यान करते समय हमने सुना है कि जब ध्यान पूरी तरह से लग जाता है तो ध्यान लगने के बाद समाधि में मृत्यु भी हो जाती है। हाँ भक्तों, यह बिल्कुल सच है, क्योंकि अगर आपने इस चीज़ का ध्यान नहीं किया, अगर आपको पता नहीं है तो ध्यान की अवस्था में मृत्यु भी हो सकती है। भक्तों, नए साधक होते हैं, उनका ध्यान तो जल्दी से लगता नहीं है, लेकिन धीरे धीरे जब ध्यान का अभ्यास बढ़ जाता है तो उस समय हमें समाधि घटित होती है। और समाधि घटित हो जाने के बाद में अगर हमें इस चीज़ का पता नहीं है और किसी ने बताया नहीं है और आपने पूछा भी नहीं है तो आपकी मृत्यु भी हो सकती है। तो भक्तों, बड़े ध्यान से सुने, समझे और ध्यान करने से पहले इस एक चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें, इस चीज़ का ज़रूर ध्यान करें, इस चीज़ पे अपना सौ परसेंट फोकस करें कि ध्यान करने से पहले हमें क्या करना है। तो भक्तों, ध्यान में बैठने से पहले अगर आप नए साधक हैं तो कोई दिक्कत वाली नहीं बात है। अगर आप ध्यान करते समय आपको काफ़ी समय हो गया है और आपका ध्यान दो मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट जुड़ने लगा है तो आप इस प्रक्रिया को ज़रूर करें, नहीं तो आपकी मृत्यु हो सकती है। अब आपको करना क्या है? करना यह है, ध्यान में जब आप बैठते हैं तो आपको पहले संकल्प लेना होगा। कहे परमपिता परमात्मा, मैं आपका ध्यान कर रहा हूँ और ध्यान करते समय मेरे को बीच में कोई विघ्न ना आए और मेरा ध्यान एक घंटे तक लगा रहे और उसके बाद में मेरा ध्यान अपने आप टूट जाए। एक घंटे का या आधे घंटे का या दो घंटे का आप जितना भी संकल्प लेना चाहते हैं, आप संकल्प लेंगे तो आपके ध्यान के द्वारा जो समाधि घटित होगी उस समय आपका ध्यान अपने आप हट जाएगा। अगर आप संकल्प के बिना ध्यान करते हैं और आपका ध्यान समाधि के साथ चला जाता है, समाधि में घटित हो जाता है, समाधि लग जाती है, तो उस समय बिना संकल्प के वो ध्यानास्त हो जाता है और मृत्यु हो जाती है, यानी कि शरीर के अंदर से जो प्राण है वह निकल जाता है। और वो है जब उसकी ये देखते हैं कि भाई ये बंदा उठा नहीं या लेटा हुआ तो बैठा नहीं या उसको आवाज़ लगाई तो सुनी सुनी नहीं, क्या हो गया, डॉक्टरों को बुलाते हैं, डॉक्टर मृत घोषित कर देते हैं। लेकिन वह समाधि की अवस्था होती है, उस समाधि की अवस्था को पकड़ना एक डॉक्टर के बस की बात नहीं है।
उसको तो बड़े बड़े संत महात्मा भी नहीं पकड़ पाते, क्योंकि उस समय प्राण शक्ति कहाँ चली जाती है, इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है। तो इसलिए भक्तों, अगर आप ध्यान की साधना कर रहे हैं, ध्यान में बैठते हैं तो आप बिना संकल्प के ना बैठें। और जितने समय के लिए आप मतलब संकल्प लेंगे, उतने सम, समय में आपका संकल्प अपने आप टूट जाएगा और आप जो ना अपनी दुनिया में आ जाएँगे। तो प्यारे भक्तों, हमने बताया, हम आपसे अनुरोध करते हैं कि ध्यान के समय आप संकल्प ज़रूर लें। संकल्प लेंगे तो आपके साथ यह नहीं होगा, जिन लोगों की ध्यान के समय मृत्यु हो जाती है, वो इसीलिए हो जाती है। तो आशा करते हैं आप संकल्प ज़रूर लेंगे और ध्यान की अवस्था को बढ़ाएँगे और अपने जीवन को आनंदित करेंगे। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।